आनुपमा में वन्राज का धानवाली अप्तर सुधpruch क्या कहना है अपने कोस्तार रुपाली गांगुली के बारे में साथ ही उनके कारक्टर के बारे में नमस्कार, मैं हूँ लीजा गंगवानी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि भाई वनराच का कैरेक्टर प्लेए करने वाले सुधान शू बता रहे हैं कि उनको क्यूं है ये कैरेक्टर इतना ज़्यादा पसंद, क्यूं है इस कैरेक्टर से उनको इतना लगाव और क्या है उनके रुपाली गांगुली के साथ संबन्द तो सबसे पहले हम आपको बता सुधान शू इस टीवी सीरियल अनुपमा के हैं हिस्सा जिस्सत में कम्प्लीट कर लिया भी हाल ही में सौ से ज़्याद एपिसोड साथ ही इसकी जो टीयार पी है वो हमेशा चाट्स में हमेशा नमबर वान नमबर टू नमबर त्री पर ही बनी रही याने कि बहुत सारी टी बहुत पसंद है उन्होंने 40 से ज़्यादा फीचर फिल्म में काम किया है जिसमें हिंदी तमिल और साथ ही एक हॉलिवुट फिल्म भी शामिल है लेकिन सबसे ज़्यादा है उन्हें वनराज का कारक्टर इसले पसंद है क्योंकि इसमें कई सारी कंपलेक्सिटी शामिल है पर ली वाइट तो कभी एक कैरक्टर बन जाता है एकड़म ब्लाग और फिर से बाॉंस बैक हो कर आ जाता है एक ग्रे शेड में आने कि यह पूरी तरीके से विलेनस भी नहीं है तो पूरी तरीके से हीरोग भी नहीं है वो यहाँ पर यह भी बोल टे बता रहे है कि इसका सिर्फ ये नहीं है कि मैं शोह का लीड प्ले कर रहा हूं लेकिन इस character के अंदर मुझे जितने तरह के shades प्ले करने को मिलते हैं जितनी complex तरीके के feelings emotions लाने को मिलते हैं परदे पर मुझे वो challenge पसंद आता है इस character के साथ तो वाई सुधानशिल से जब पूछा गया कि उनके रुपाली के साथ कैसे संबना है रुपाली जो play करती है अनुपमा का title role यानि की अनुपमा का role उनके साथ कैसे हैं उनके संबन तो सुधानशिल बताते हैं कि रुपाली गांगुली को वो सिर्फ आज इस से नहीं इस टीवी सीरियल के थू नहीं बहुत पहले से जानता है और उनके साथ उनके संबन्द काफी प्यारे हैं वो जानते हैं कि रुपाली कितनी ज़्यादा soft और कितनी kind-hearted human being है और share करते हैं उनसे बहुत अच्छा bond तो भाई सुधानशिल का जो इस टीवी सीरियल की जो उनकी को स्टार है रुपाली को लेकर जो व्यूद है वो तो हमको काफी पसंदा है आपके कहना है अनुपमा स्टार वन्राज यानि कि सुधानशियू के बारे में लिखकर बता दिजिए मैं कॉमेंट सेक्शन में साथी मैं चानल देखते रहे है क्योंकि ऐसी एक्स्क्लिजिव अपडेट्स अब तक पहुचाते रहेंगे